हेलो दोस्तों, तो आज मैं बताऊंगी आपको WhatsApp के कुछ ऐसे फीचर्स जिनको आपको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप ये फीचर्स, ये setting बंद नहीं करते हैं तो आपकी WhatsApp की चैट कोई और देख सकता है, आपकी जो WhatsApp की पर्सनल चैट होती है वो कोई और पढ़ सकता है। तो दोस्तों आपको सावधान हो जाना चाहिए। दोस्तों ऐसा होता है कि आप अपने घर वालों से, दोस्तों से, रिश्तेदार से बात करते हैं और आप चाहते हैं कि वो चैट पर्सनल रहे, कोई और ना देखे, आपका WhatsApp कोई और हैक ना करे। तो ये फीचर्स, ये setting आपको जान लेनी चाहिए, कब कौन सी setting बंद करनी है और कैसे आप अपने WhatsApp को सिक्योर बना सकते हैं और आप अपनी चैट को लीक होने से बचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं ले चलती हूँ आपको फ़ोन की स्क्रीन पर और वो सारे फीचर्स आपको बता देती हूँ। तो दोस्तों आपको अपना WhatsApp ओपन कर लेना है, ठीक है दोस्तों। WhatsApp ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे setting पे चले जाना है। दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको और मिलेगा चैट का। दोस्तों आप जैसे ही चैट पे क्लिक करोगे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको चैट बैकअप, ठीक है। आपको चैट बैकअप पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए कि गूगल अकाउंट नाम से एक फीचर होगा। यहाँ पे देखिए कोई जीमेल अकाउंट लॉगिन है, यानी कि आपने कोई भी जीमेल अपने WhatsApp से लिंक नहीं किया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे कोई जीमेल शो हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी चैट कोई और पढ़ रहा है, यानी कि आपकी चैट का पूरा डाटा कहीं और जा रहा है। तो जल्दी से दोस्तों इसको क्लिक करिए और जो जीमेल है वो आपका जीमेल नहीं है, अगर आपने कोई लिंक नहीं किया तो जल्दी से इसको यहाँ से रिमूव कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहीं पे आप थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और मिलेगा end to end encrypted backup, आप इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देरी ना करते हुए सबसे पहले इस setting को ऑन कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब आता है सेकंड फीचर, कौन सा फीचर है जिसको आपको जल्दी से बंद कर देना है, नहीं तो आपकी चैट कहीं और चली जाएगी, कोई और आपकी पर्सनल चैट को देख लेगा। दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको फिर से जाना होगा, ठीक है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद setting पे जाना है। setting पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है दोस्तों, आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे रिक्वेस्ट इन्फो अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको चेक कर लेना। तो दोस्तों रिक्वेस्ट रिपोर्ट आपको यहाँ पे चेक कर लेना। अगर इतना ही है तो आपको डरने की बात नहीं है। अगर दोस्तों यहीं पे आपके सामने यहाँ पे कुछ ऐसा आ रहा है रिक्वेस्ट सेंड, यानी कि आपके फ़ोन से किसी ने पूरा डाटा कहीं और भेज दिया, रिक्वेस्ट को सेंड कर। और दोस्तों यहाँ पे आपको डेट भी शो होगी, किस टाइम को, किस डेट को आपके फ़ोन का, आपके WhatsApp का डाटा कहीं और सेंड किया है। आप इसको ज़रूर से चेक कर लीजिएगा और जल्दी से इसको बंद कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। ये आपको चेक कर लेना है। अगर आपके में कुछ भी नहीं है, यहाँ पे सिंपल सा है, तो आप सिक्योर हैं, आपका WhatsApp चैट कोई नहीं देख रहा है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब तीसरे फीचर्स की बात कर लेते हैं कि वो कौन सा फीचर है जिसको हमें बंद करना है या फिर चेक कर लेना है कि आपकी चैट कोई और तो नहीं पढ़ रहा है। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको एक चैट ओपन कर लेनी है, ठीक है। मैं इस चैट को ओपन कर लेती हूँ। यहाँ पे आई बटन पे चले जाना है। आई बटन पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा वेरीफाई सिक्योरिटी कोड। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ नंबर्स और यहाँ पे स्कैन टाइप जैसा कोई भी क्यूआर कोड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे कुछ नंबर्स होंगे। दोस्तों आपको करना क्या है, अपने दोस्त का WhatsApp लेना है और उसके फ़ोन में जो वेरीफाई नंबर होंगे, जो कोड होंगे, आपको अपने कोड से मैच कर लेना है। अगर ये मैच करते हैं तो दोस्तों आपका व्हाट्सअप चैट कोई और नहीं देख रहा है, आपका व्हाट्सअप सिक्योर है। अगर नंबर चेंज है, अगर ये कोड आपके दोस्त के कोड से अलग है तो दोस्तों यहाँ पे आपको सावधान होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं फीचर नंबर फोर के बारे में। दोस्तों आपको थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे लिंक डिवाइस का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने अगर लिंक डिवाइस कुछ ऐसा बन के आ रहा है, गूगल क्रोम, लिनक्स या फिर कुछ भी, आपको यहाँ पे कुछ डिवाइस लिंक दिख रही हैं, आपका व्हाट्सअप यानी कि हैक है और आप किसी से, गर्लफ्रेंड से, रिश्तेदार से, घर वालों से कोई पर्सनल बातें करते हो तो यानी कि जिसकी भी डिवाइस यहाँ पे लिंक है वो भी आपकी चैट को पढ़ रहा है, आपके व्हाट्सअप की पूरी डिटेल वो देख रहा है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, अगर आपको लगता है कि कोई डिवाइस यहाँ पे लिंक है तो आप चेक कर लीजिए। अगर आपके फ़ोन में कुछ भी डिवाइस नहीं है, यानी कि सिंपल है, खाली है, सिर्फ लिंक डिवाइस दिख रहा है और कोई डिवाइस यहाँ नीचे शो नहीं हो रही, तो आप सिक्योर हैं। अगर दोस्तों ऐसा कुछ आपके सामने आ रहा है, जैसे कि मेरे इस व्हाट्सअप में दो तीन डिवाइस लिंक हैं, तो सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे डिवाइस को क्लिक करना है और यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों कि आप लॉग आउट कर सकेंगे। तो सिंपली इस पे लॉग आउट कर दीजिए, तो यहाँ से वो डिवाइस हट जाएगी, रिमूव हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिवाइस को मैंने लॉग आउट कर दिया और यहाँ से वो डिवाइस हट चुकी है। ऐसे ही आप एक एक करके पूरी डिवाइस जो लिंक है यहाँ से वो हटा दीजिए, वरना जब तक आप उसको लॉग आउट नहीं करेंगे वो आपकी चैट को पढ़ता ही रहेगा। सिंपली से आप ये स्टेप ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे हो गए दोस्तों चार फीचर जो कि आपकी मोबाइल की सिक्योरिटी के लिए, आपके फ़ोन की व्हाट्सएप की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं फीचर नंबर फाइव। दोस्तों आपको थ्री डॉट पे जाना है, थ्री डॉट पे setting पे जाना है, फिर आपको यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन दोस्तों मिल जाएगा। आप जैसे ही अकाउंट के ऑप्शन पे जाएंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी नोटिफिकेशन। तो दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटी नोटिफिकेशन का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों इसको आप जल्दी से इनेबल कर दीजिए, ऑन कर दीजिए अगर आपका ऑफ है तो। इसका मतलब है दोस्तों कि अगर आपके व्हाट्सअप से कोई भी छेड़छाड़ करने की कोशिश करेगा तो सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सअप पे, अपने फ़ोन पे एक नोटिफिकेशन मिलेगा तुरंत से कि कोई आपके व्हाट्सअप से छेड़छाड़ कर रहा है, तो आप जल्दी से सतर्क हो जाएंगे और सावधान हो जाएंगे। अपने व्हाट्सअप को हैक होने से, अपने व्हाट्सअप की सिक्योरिटी को इम्प्रूव कर पाएंगे और बहुत अच्छे से आप बच जाएंगे यहाँ पर किसी भी फ्रॉड को होने से। तो दोस्तों ये थे व्हाट्सअप के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फीचर जिनको आप अपनी चैट को किसी और के पढ़ने से बचा सकते हो। कोई आपकी व्हाट्सअप की चैट को पढ़े ना, कोई आपका व्हाट्सअप हैक ना करे, ये सारे फीचर्स आपके काम आएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.